फाइनली cbsE ने डेट अनाउंस कर दिया भाई कि आपका cbsE का रिजल्ट कब आने वाला है। बहुत दिनों से आप परेशान थे, हर जगह जाके चेक कर रहे हो, कभी गूगल पे, कभी यूट्यूब पे, कभी ट्विटर पे कि रिजल्ट कब आएगा। तो cbsE ने पूरी अच्छी तरीके से क्लेरिफिकेशन दे दिया है और ऑफिशियल दिया है, इसमें कहीं भी किसी तरीके का बहकावा नहीं है। अब परेशान होने की हमें ज़रूरत नहीं है। अच्छे तरीके से जिस भी क्लास में तुम पढ़ाई कर रहे हो, क्लास इलेवेंथ में चले गए हो, टारगेट में हो, या फिर जहां पर भी आपने एडमिशन लिया है, अच्छे तरीके से वहां की पढ़ाई करिए। डेट बताने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ दे दे रहा हूँ कि जो बच्चे क्लास टेंथ में बेसिक मैथ लेके रखे थे और जो बच्चे क्लास टेंथ में स्टैंडर्ड मैथ लेके रखे थे, हमें पता है जो बच्चे स्टैंडर्ड मैथ्स से पढ़-, पढ़ाई करते हैं अपनी, वो स्टैंडर्ड मैथ्स से जब इलेवेंथ में जाते हैं तो उन्हें मैथ ऑप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ताकि वो जेई की तैयारी आसानी से कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चे क्लास टेंथ में बेसिक मैथ्स लेके बैठे होते हैं, वो क्लास इलेवेंथ में जाने के बाद वो मैथ को एज अ सब्जेक्ट चूज नहीं कर सकते थे। बट ये चीज़ कोविड के बाद से चेंज कर दी गई थी। बट cbsE ने इसके ऊपर एक सर्कुलर जारी किया हुआ है, यहाँ देख सकते हैं 2/5/2024 को ही ये सर्कुलर दिया हुआ है। और इस सर्कुलर में जब आप देखेंगे प्रॉपर आप सब्जेक्ट देख सकते हो, permission to the to offer mathematics in class eleventh academic session 2024-25 to students who offer mathematics basics in class tenth academic sessions. अगर आप पूरा पढ़ोगे तुम्हें पढ़ने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे भाई ने पूरी सारी चीजें पढ़ रखी है। मैं बता दे रहा हूँ क्या है पूरा, कि जो बच्चे क्लास टेंथ में बेसिक मैथ ले रखे थे वो क्लास इलेवेंथ में math as a subject choose कर सकते हैं। और ये सिर्फ इस साल इट मींस 2024-25 सेशन के लिए लागू है, cbsE की तरफ से दे दी गई है। तो आपके लिए हो सकता है कि बहुत बड़ी गुड न्यूज होगी ये। लेकिन अब बात करते हैं भाई कि cbsE का रिजल्ट आएगा कब। भैया ये तो अब बात आपने बता दिया, लेकिन रिजल्ट कब आएगा ये बताओ, एक्साइटमेंट अब बर्दाश्त नहीं हो रही है। तो cbsE रिजल्ट अगर आप जाके सर्च करोगे वेबसाइट पर, देखो ऑफिशियल सही हमें मानना है, कुछ ऑफिशियल हैंडल्स मैं बता दे रहा हूँ, cbse results dot, dot com, I think, C B S E result dot N I C dot in है, उसके बाद C B S E dot G O V dot in है। ये कुछ वेबसाइट्स हैं जो cbsE के ऑफिशियल हैंडल्स हैं, जहां पर cbsE ऑफिशियली रिजल्ट आपका अनाउंस करता है। यहां जब आप सर्च करेंगे cbsE रिजल्ट तो यहां cbsE रिजल्ट आ जाएगा, C B S E result dot N I C dot in. इस पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो एक प्यारी सी लाइन यहां लिख के आ रही है कि cbse board result for class tenth and twelfth are likely to be declared after twentieth May, है ना। लास्ट वीडियो मैंने ट्वेल्थ मई बोला था, बट वो और अपग्रेड करके 20 मई के बाद कर दी गई है। तो आपको अब हमें, आपको और हमें दोनों लोगों को नहीं परेशान होना है, कहीं यहां पर वहां पर जाके सर्च नहीं करना है। डेट्स जो हो गई है दोस्त वो फिक्स हो गई है हमारी, 20 मई के बाद होने वाले हैं आपके रिजल्ट अनाउंस। कैसी लगी न्यूज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, कितना स्कोर तुम्हारा इस बार आ रहा है, क्योंकि रिश्तेदारों को भी तो बताना है ना मेरे भाई कि कितना रिजल्ट मैं लेके आया हूं। मेहनत तुमने बहुत अच्छी करी थी, रिजल्ट तुम्हारा बहुत अच्छा आएगा। परेशान नहीं रहना हमें, एकदम चिल हो जाओ, सब कुछ भूल जाओ, अच्छे तरीके से जिस क्लास में तुम हो वो क्लास को अच्छे तरीके से स्ट्रांग बनाओ, मेहनत करो और आगे अभी बहुत लंबी जर्नी है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।